नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 10 सामाजिक विज्ञान अध्याय 6 केंद्र सरकार के बारे में। केंद्र सरकार के इस लेसन पर आगे बढ़ने से पहले हमें सरकार शब्द से क्या मतलब होता है, सरकार क्या होती है, सरकार क्या है, सरकार कैसे बनती है, मीन्स टू से सरकार शब्द का मतलब अच्छे से समझ लेना चाहिए, क्योंकि जब हमें सरकार शब्द का मतलब समझ में आएगा कि सरकार आखिर होती क्या है, तो हम इस लेसन को बड़े आसानी से समझ पाएंगे। और YouTube पे मेरे चैनल पे सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड ये मेरा पहला वीडियो है जो कि स्टूडेंट्स की डिमांड पर मैं बना रहा हूँ, तो थोड़ा इसे ध्यान से देखिएगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है। लेकिन ये जो चैप्टर है वो थोड़ा बड़ा है, तो पूरे चैप्टर के वीडियो में आपको एक सीरीज के रूप में प्रोवाइड करवाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि सरकार क्या होती है। सरकार वास्तव में राज्य है। राज्य एक अमूर्त और अदृश्य संस्था होती है। राज्य का मतलब जो भौगोलिक सीमाएं हैं और भौगोलिक सीमाओं में जो जनता निवास करती है, उनका जो शासन चलता है, उनका जो प्रशासन चलता है, वो पूरी एक व्यवस्था जो सुसंगठित संगठन है वही हमारा सरकार होती है। और सरकार ही जो है राज्य रूपी भावात्मक अवधारणा को अभिव्यक्ति प्रदान करने वाली संस्था है। तो वास्तव में सरकार क्या है, एक संस्था है जो राज्य को एक मूर्त रूप प्रदान करती है। सरकार बनती क्यों है, सरकार बनाई क्यों जाती है? सरकार जनता के द्वारा होती है। जनता की सेवा करना सरकार का पहला उद्देश्य होता है। अब ये किस प्रकार से होता है, उसके लिए क्या प्रक्रिया होती है, तो सरकार क्या करती है, जो अपना प्राथमिक उद्देश्य है जनता की सेवा करना। तो जनता की सेवा करने के लिए सरकार पहले कुछ कानून बनाती है। उन कानूनों को बनाने के बाद उन कानूनों को लागू करवाती हैं। कानून बनने से कानून लागू होने के बीच, मतलब इन दोनों प्रक्रियाओं में यदि कोई गड़बड़ी होती है, कोई असामान्य बात होती है या उसमें अनुपालना नहीं होती है, तो उसके लिए न्याय की व्यवस्था करके उनके लिए दंड के प्रावधान भी सरकार के द्वारा किए जाते हैं। हमारा जो ये लेसन है, अब इसको फिर गार्नर के शब्दों में समझने का प्रयास करते हैं। गार्नर कहते हैं सरकार वह अभिकरण या मशीन है जिसके द्वारा राज्य की नीतियां निर्धारित की जाती है। सरकार क्या करती है कि राज्य की नीतियां निर्धारित करती है। राज्य की नीतियां निर्धारित की जाती है सरकार के अनुसार। सामान्य मामलों को नियमित किया जाता है, अर्थात सारी कंट्रोलिंग जो है उनकी की जाती है और सामान्य हितों को उन्नत किया जाता है। अर्थात सरकार राज्य के लिए नियम बनाती है, देश के लिए नियम बनाती है और सामान्य स्थितियों के नियम बना करके देश को, हितों को उन्नत बनाने का प्रयास सरकार के द्वारा किया जाता है। इस उद्देश्य से, क्योंकि इतना बड़ा उद्देश्य और इतना बड़े बड़े राष्ट्र होते हैं, अगर हम हमारे देश की बात करें तो इतने बड़े राष्ट्र में सरकार एक बहुत बड़ा रूप होती है और इतनी बड़ी कार्य प्रणाली को करने के लिए सरकार हमारे यहाँ पर तीन अंगों में विभाजित हो जाती है। तीन अंग कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है हमारी व्यवस्थापिका, फिर कार्यपालिका और न्यायपालिका। व्यवस्थापिका जो कानून बनाने का काम करती है, कार्यपालिका जो उन बने हुए कानूनों और नियमों को लागू करवाती है, और न्यायपालिका जो इन दोनों पर नियंत्रण रखती है स्वतंत्र रूप से और न्याय करती है ताकि जनता के साथ कोई अन्याय की स्थिति उत्पन्न ना हो। इन तीनों के बारे में सरकार के जो तीन अंग है, कार्य व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इन तीनों ही बिंदुओं का वर्णन हमारे इस अध्याय में दिया हुआ है कि व्यवस्थापिका क्या है, इसका संगठन कैसा होता है, इसके अधिकार क्या होते हैं, इसके कार्य क्या होते हैं, कार्य प्रणाली क्या होती है, वो सारी चीज़ें। फिर इसी प्रकार कार्यपालिका का विस्तृत वर्णन और फिर न्यायपालिका का विस्तृत वर्णन अलग अलग बिंदुओं में इस अध्याय के अंतर्गत हमें दिया गया है। तो हम जो अगला पॉइंट हम अध्ययन करेंगे वो होगा हमारा व्यवस्थापिका। लेकिन ये तीनों पार्ट जो है हम तीन वीडियो अलग अलग वीडियोस में पढ़ने का प्रयास करेंगे, क्योंकि एक सिंगल वीडियो बनाऊंगा तो बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाएगा। लेकिन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। और स्टूडेंट्स आपको बता दूं कि आगे कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में भी इन चैप्टर्स में से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए आपको इनको अच्छे से समझने का प्रयास करना चाहिए। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, नहीं तो अगले तीनों वीडियो के और आगे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले नहीं मिल पाएंगे। तो कोई भी वीडियो मिस ना हो, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जल्दी से दबा दीजिए। Thanks for watching.